हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं यूटुब चैनल फिजिकल एजुकेशन अड़ा चेंजिंग दवे ओफ लर्निंग चलिए फ्रेंड्स अब चलते हैं में 2020 की स्पोर्ट्स करेंट अफेर्स की तरफ उससे पहले अगर अभी तक आप लोग ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न तो फ्रेंड्स प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल फिजिकल एजुकेशन अड़ा तो फ्रेंड्स यह आपके सामने मेरा कोस्टन नमबर वन कोस्टन की तरफ जाने से पहले मैं आपको बता दूं आप फोन को अटोर्ट अटोर्टेट मोंड में कर लीजिए ताकि आपको वीडियो अच्छी से दिखे तो फ्रेंड्स यह आप मेरा पहला कोस्टन इसका आंसर हो जाएगा आपका महराश्टरा अार्शारौव शुल्ष भी लोस्ट अविभ्वेंट्ट अप्टिम्ने शुल्ष थास्टारं शुल्ष टो थीजिम्ने लुटार्श्ट इन शुलीज दो थास्ट पूर्श्ट अप्रीडाइब। चैम्पियंशिप 2021 वांद उत्र प्रदेश्व फ्रेंट्स आपको इस कोश्चोन में इन डाल्ेकली दो कोश्चों में बने होग इंदिया सिनियर में डाल चैमपियणशिप 2021 कौंशे स्टेट कर आएगा महरास्nehmer में पर moobra कराएगा उत्र प्रदेश तो फ्रेंद्स चले को से नम्बर टू की तरफ फ्रेंड फॉर्ट्बॉल फैडरेशन ए इफ्फ फॉर इस एर्जुना अवर्ड फ्रेंड्स इसका आंसर हुजाएगा आपका संदेश जिंगन और एन बाला देवी संदेज जिंगन एन एन बाला देवी संदेज जिंगन एन एन बाला देवी आप यहाँ पे छोटी सी राइट साइड में पिच्चर में देख सकते हैं एन बाला देवी का पिच्चर है इन एन नेशनल फुटबाल टीम सेंटर डिवेंडर संदेज जिंगन एन उमेंस टीम स्ट्राइकर एन बाला देवी वेर नॉमिनेटेट फॉर दा प्रेस्टिजियस अर्जुना अवार्ड बाई दा ओल इंडिया फुटबाल फेडरिशन आपको यहाँ पे मैं आपको इस कोस्टेन में तीन कोस्टेन इंडरेक्टली बता दोता हूँ पहला कोस्टेन जो कोस्टेन दिया है अर्जुना अवार्ड के लिए फुटबाल से किसको नॉमिनेट किया गया AIFF के द्वारा है तो उसका अंसर हो जाएगा आपका एन बाला देवी महिला फुटबाल टीम की तरफ से और संदेज जिंगन पुरुष फुटबाल टीम की तरफ से दूसरा कोस्टेन AIFF का फुल फर्म क्या होता है और इंडिया फुटबाल फेडरेशन तीसरा कोस्टेन अर्जुना अवार्ड कब स्टार्ट हुआ था फ्रेंड्स आपको यह भी कोस्टेन गूगल में सर्ज करना है और अपसकी नोट्स बनाना है कोई भी कॉम्टेटिव एक्जाम के लिए मेरे इसाब से आइज अर्जुना ओड वार्ड वो स्टार्टिव इन यह नियर इंटेन सिक्टिए तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट कोस्टन की तरफ Sports Authority of India, SAI, has formed a committee to prepare SOP to resume training post-lockdown Who is the current Director General of Sports Authority of India? Friends, let me repeat this question. Sports Authority of India, SAI, has formed a committee to prepare SOP to resume training post-lockdown Who is the current Director General of SAI? Friends, इसका अंसर हो जाएगा आपका, Sandeep Pradhan is the current Director General of Sports Authority of India चलिए चलते हैं इसके explanation की तरफ देख सकते हैं आप Sandeep Pradhan की right side में में उनकी clip लगी है Sports Ministry appoints Sandeep Pradhan as the new Director General of Sports Authority of India Friends, अब चलते हैं नेक्स्ट कोस्टन की तरफ Friends, आपको में इस कोस्टन में भी आपके indirectly दो कोस्टन बन सकते हैं पहला तो जो कोस्टन है वो, who is the Director General of Sports Authority of India Sandeep Pradhan ji and Sports Authority of India was founded in which year Friends, ये वी कोस्टन हो सकता है I think it was Sports Authority of India was founded in the year 1981 or 1984 You can cross check it and tell me in the comment box section by commenting down the box आपका भी थोड़ा इंट्रेस दिखाईए Friends, चलते हैं नेक्स्ट कोस्टन की तरफ Who will remain the President of International Hockey Federation FIH until May 2021? Friends, इसका correct answer होगा आपका option number B नरिंदर दुरूबत्रा नरिंदर बत्रा विल रिमेन दा प्रेसिजेंट आप इंटर्नेशनल होकी फेडरेसन FIH until May 2021? Friends, चलते हैं इसकी एक्स्टनेशन की चरफ आप देख सकते हैं नरिंदर बत्रा जी को नरिंदर बत्रा विल रिमेन प्रेसिजेंट आप इंटर्नेशनल होकी फेडरेसन FIH until May 2021? The FIH state said in a statement on Friday while announcing the postponement of the 47th FIH Congress that the terms of बत्रा और एंग्जेकुटिव बोर्ड मेंबर्स विच वे दूट आप इंट आप इंट्टूबर 2020 have now been extended you also can read it friends इस question में फिर से आपका में इंडरेक्ली दो questions बनते हैं आपको में बता दो FIH के head है नरिंदर दूब बत्रा इंट्रनेशनल होकी फेडरेसन दूसरा question इसी question बनता है आपका FIH इंटरनेशनल होकी फेडरेसन का फाउंड हुआ था friends जो भी मैं आप इसको question पूछते जानों उसका answer आप मेरे कमेंट section में कमेंट करके ज़रू बता है और तीसरा question इसी में मैं आपको बता दूँ कि नरिंदर बत्रा जी इंडियन ओलम्पिक कमिटी के head भी है नरिंदर बत्रा जी इंडियन ओलम्पिक एसोशेशन के head भी है तो आपका इंडिरेक्टली इस question में तीन question बन चुके है friends चलिए अब चलते next question की तरफ who got a second term as the Mary Le Bon Cricket Club President who got a second term as the Mary Le Bon Cricket Club President तो friends इसका answer होगा कुमार संगकारा option number D आप देख लिजे question को who got a second term as the Mary Le Bon Cricket Club MCC President तो answer is कुमार संगकारा चले friends चलते हैं इसके explanation की तरफ कुमार संगकारा स्टेट्स स्टेट फॉर सेकेंड टर्म as MCC President Mary Le Bon Cricket क्लब तो friends I hope मेरे को आपको ये मेरे वीडियो पसंद आया तो जल्दी से मेरे वीडियो को like करें और अगर आपको हर महिने की ऐसे ही sports current affairs चाहिए तो comment section में comment करके बताए और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले friends Thank you for watching this video Stay home, stay safe, जहन्द